गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हमने सीक्वेंस एंड सीरीज़ का यूनिट स्टार्ट किया था आपका। उसमें हमने पढ़ा था भी सीक्वेंस क्या होती है सीरीज़ क्या होती है फाइनाइट सीरीज़ कौन सी है इनफाइनाइट कौन सी है, फिर monotonically increasing decreasing bounded below bounded above वो सारी चीज़ें डिस्कस की थी। अब हम टेस्ट पे आते हैं। सबसे पहला टेस्ट है हमारा पी सीरीज़ टेस्ट अब जो भी हम टेस्ट करेंगे, इसमें ये नहीं है भी आपको पता नहीं चलेगा। जब आप क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे तो आपको एक आइडिया हो जाता है भी क्वेश्चन किसका है या किस टेस्ट से करना है। अब जैसे सबसे पहला टेस्ट है P series test. P series test में जो पी सीरीज़ होती है वो इस फॉर्म में होती है, मतलब one upon one raised power p, one upon two raised power p, one upon three raised power p, up to infinity. Infinity क्यों? क्योंकि हम इनफाइनाइट सीरीज़ में बात कर रहे हैं यहाँ पे। ये जो पी है इट मीन्स सबकी पावर क्या होगी? सेम। तो उसको हम क्या लिख सकते हैं? One upon n raise to power p. कहते अगर पी की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो सीरीज कन्वर्जेंट है, अगर p is less than और इक्वल टू वन है तो वो डाइवर्जेंट है। अगर सीरीज आपकी इस फॉर्म में है इट मीन्स वहाँ पे कौन सा टेस्ट लग सकता है आपका? पी सीरीज टेस्ट। अब जैसे क्वेश्चन है, उसने कहा examine the convergence of the series. Question वो आपको हमेशा यही देगा, examine the convergence of the series. आपको देखना है भी क्वेश्चन कैसे करना है, आपने बताना है भी सीरीज कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। अगर अब हम इस सीरीज की बात करें, ये सीरीज में पावर तो सेम है, two by three, two by three, two by three, पर कंडीशन है one raised power p one, चलो मान लिया यहाँ पे वन है, नेक्स्ट टर्म क्या टू है? नहीं है। तो पहले इस सीरीज को अरेंज करना पड़ेगा। सीरीज क्या है हमारी? कई बार आपको सीधा भी सीरीज गिवन होती है। क्या मैं इस फोर को लिख सकती हूँ टू की power two raised power two by three रहेगा तो फोर ही ना। नाइन को लिख सकती हूँ थ्री का square raised to power two by three, two की power four by three, three की power four by three, power की पावर हो तो मल्टीप्लाई। अब ये सीरीज ये बन गई। पर जब भी आपने टेस्ट अप्लाई करना है, चाहे पी का है, चाहे रेशो है, चाहे कंपैरिजन है, सबसे पहले टर्म को एनथ फॉर्म में लेके आना है, मतलब ऐसे। तो अगर इसको एनथ फॉर्म में लिखना हो तो अब हम क्या लिख सकते हैं? One upon n raise to power four by three, क्योंकि एन की वैल्यू वन टू थ्री कुछ भी ले सकते हैं हम। ये इसके इक्वल है, एन की जगह एन है। पी की वैल्यू कितनी है आपकी? Four by three. Four by three is less than one और greater than one? Four by three is Greater than one. Greater than one, जब पी की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो सीरीज क्या है आपकी, कन्वर्जेंट। तो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे by P series test the given series is convergent. अगर यही वैल्यू आपकी लेस देन वन आती तो क्या थी वो, डाइवर्जेंट। क्लियर। अब इसी तरह नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट टेस्ट करेंगे, that is comparison test. Next है आपका कंपैरिजन टेस्ट। कंपैरिजन टेस्ट में हमारे पास तीन टाइप के टेस्ट हैं। सबसे पहले टेस्ट वन, टेस्ट वन के दो पार्ट हैं, फिर टेस्ट टू, फिर टेस्ट थ्री। टेस्ट वन में वो क्लियरली कह रहा है भी यू एन और वी एन कोई भी सीरीज है आपकी पॉजिटिव टर्म में, अगर वहाँ पे वी एन कन्वर्जेंट है तो वहाँ पे एक पॉजिटिव टर्म एग्जिस्ट करेगी U N less than equal to K V N, तो सीरीज क्या है आपकी, कन्वर्जेंट। मतलब सिंपल सी बात करें, अगर हमारा वी एन कन्वर्जेंट है तो हमारा यू एन भी कन्वर्जेंट होगा। सेकेंड टेस्ट में वो कह रहा है अगर वी एन डाइवर्जेंट है तो कंडीशन यू एन क्या हो जाएगी, ग्रेटर देन किससे, के वी एन से, तो U N is also divergent. Test second कह रहा है if U N, summation U N and V N are two positive term, then there existed two positive constant h and k independent of n, n से इंडिपेंडेंट है, and a positive integer m, तो कंडीशन है हमारी ये, जो भी आपकी पॉजिटिव टर्म आएंगी यहाँ पे, then two series summation U N and V N converge और डाइवर्ज टुगेदर, तो दोनों कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट दोनों हो जाएंगे। टेस्ट थर्ड में ये चीज़ मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, अगर इन्फानाइट सीरीज है तो ऑब्वियस बात है एन की वैल्यू कहाँ तक जाएगी आपकी, अप टू इन्फिनिटी। तो लिमिट अगर इन्फिनिटी लेते हैं, फंक्शन में अप्लाई करते हैं, रिजल्ट आपका फाइनाइट या नॉन जीरो आता है, then summation you N और वी एन बोथ कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर। अगर ज़ीरो आ जाता है तो कन्वर्जेंट, अगर लिमिट अप्लाई करने के बाद रिजल्ट इन्फिनिटी आती है it means divergent. फिर लास्ट है summation U N upon V N, limit comparison test में इन्फिनिटी है तो कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर। पर एक चीज़ क्लियर करनी पड़ेगी आपको, कंपैरिजन टेस्ट तभी अप्लाई होगा जब आपके पास दो टर्म्स होंगी। अब ये नहीं भी दो टर्म हम बाहर से उठाएंगे या कोई हमें साथ में वो क्वेश्चन में देगा, क्वेश्चन के बीच से ही जो उसने आपको स्टेटमेंट दी है वहीं से ही आपको दोनों टर्म निकालनी है। यू एन तो आपकी जो सीरीज गिवन होगी उसको आप मान लेंगे यू एन। बात आती है वी एन की, तो वी एन के लिए उसके डिनोमिनेटर से हम टर्म जो भी एन कॉमन निकलेगा निकाल के उसको हम कंसिडर कर लेते हैं वी एन। क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर होगा आपको। अब जैसे मान लो आपकी सीरीज़ है, अब जैसे इसने क्वेश्चन दिया और कहा discuss the convergence of the series या test the convergence of the series. इस सीरीज़ का चेक करना है भी ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। चाहे कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट कुछ भी चेक करना हो, सबसे पहले आप सीरीज़ को एनथ फॉर्म में लेके आएंगे। किस में लेके आएंगे? एनथ फॉर्म में। अब आप ये सोचो भी यहाँ पे एनथ फॉर्म क्या होगी इसकी, ऊपर तो वन वन है, मतलब न्यूमिनेटर तो बच गया हमारा। डिनोमिनेटर में यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है। It means condition ये है n into n plus one. अगर यहाँ वन रखूँ तो यहाँ बन जाएगा वन प्लस टू, टू रखूँ ये तो मतलब ये समेशन यू एन वाली कंडीशन आप लिख सकते हैं अगर ऐसे लिखना हो तो, एन इक्वल टू, तो यू एन क्या आ जाएगा आपका वन अपॉन अंडर रूट। अब बात आती है वी एन की, क्योंकि कंपैरिजन टेस्ट में अगर कंडीशन याद हो, मैंने बार बार वहाँ पे U N V N U N V N की बात कर रही थी। यू एन तो आपका ये आ गया। अब वी एन के लिए आप डिनोमिनेटर में जो एन है वो हम कॉमा निकाल लेंगे। अगर मैं यहाँ से एन कॉमा निकालूं, एन तो नहीं निकलेगा, अंडर रूट एन निकलेगा, तो कंडीशन क्या बन जाएगी, one plus under root one by n. तो यहाँ पे वी एन क्या आ जाएगा हमारा, one upon under root n. Question जैसे मर्जी करके देख लेना, ऐसे ही होगा। यू एन आपके पास ऑलरेडी है ये और वी एन ये। कंपैरिजन टेस्ट में क्या करते थे, U N upon V N. U N क्या है अभी आपका, अंडर रूट एन, डिवाइड के डिवाइड में उल्टा कर लो, अंडर रूट एन यहाँ से कॉमन निकलेगा, निकाल लो। कंडीशन तो वही रहेगी हमारी। तो यहाँ पे हम लिमिट कंपैरिजन टेस्ट से करेंगे, एन की जगह क्या अप्लाई करेंगे उसके बाद इन्फिनिटी, क्योंकि तभी पता चलेगा कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। करिए लिमिट अप्लाई। ये हमारा फाइनाइट नंबर है which is finite, then not equal to zero. तो यहाँ पे हम कहेंगे भी समेशन यू एन कन्वर्ज और डाइवर्ज बोथ टुगेदर। रीज़न क्या है उसका, अगर हम समेशन वी एन को चेक करें that is under root two n raised power one by two. अगर by P series test check करें तो ये पावर क्या है one by two, one by two is less than one और greater than one. By P series test, series में यही था one upon n raised power p से, तो पी की वैल्यू वन बाई टू, ये लेस देन वन है greater than one, that is less than one, less than one है तो समेशन वी एन क्या हो जाएगा आपका, डाइवर्जेंट। पर रिजल्ट तो हमारे पास क्या आया, फाइनाइट नंबर, इसलिए हम कहेंगे summation U n and V n converge और डाइवर्ज टुगेदर।
क्लियर? ये कंपैरिजन टेस्ट। कंपैरिजन अब अब आगे जब हम क्वेश्चन करेंगे D'Alembert ratio test, Raabe's test, तो वहाँ पे वो मेंशन नहीं करेगा भी आपने किस टेस्ट से करना है, वहाँ पे आपकी चॉइस रहती है आपने कौन सा टेस्ट अप्लाई करना है। जनरली हम डी एल्बर्ट रेशो टेस्ट या रेबिस टेस्ट अप्लाई करते हैं। अगर वो हमारे टेस्ट फेल होते हैं तो हम इन टेस्ट पे आएंगे, अदरवाइज हम इन टेस्ट को अप्लाई नहीं करेंगे, हम वही टेस्ट अप्लाई करेंगे। क्लियर? अगर इसमें आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट हो तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर लेना और अपना डाउट मेरे से क्लियर कर लेना। Okay, thank you.